तो ऐसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Oppo F21s Pro 5G smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में Top 60 प्लस, जी हाँ दोस्तों, 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features बताऊंगा, ताकि आप इस वीडियो को देखकर अपने स्मार्टफोन को बहुत ही इंटरेस्टिंग, औसम, कमाल धमाल तरीके से यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये स्मार्टफोन महंगा पड़ा या सस्ता देखने के लिए यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए, आपके सामने ही प्राइस दिखेगा। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए आप दो दो एप्लीकेशन को एक ही फोन में और एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को इस तरह से ऊपर लेकर जाना है, तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दूसरा कोई भी एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन करके यूज़ कर सकते हैं और ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर भी आप इस तरह से कर सकते हैं। दोस्तों आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो थ्री फिंगर को नीचे लेकर आना है और स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा आपको आना है इस नोटिफिकेशन पैनल में, आपको मिलता है यहाँ पर स्क्रीनशॉट का बटन, यहाँ पर क्लिक करके भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट चाहिए, एग्जाम्पल ऊपर से लेकर नीचे तक आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट चाहिए तो सबसे पहले हम थ्री फिंगर को नीचे लेकर आकर स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद स्क्रॉल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कहाँ तक चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट, इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ तक चाहिए, यहाँ तक चाहिए, कहाँ तक चाहिए, यहाँ तक चाहिए, डन पर क्लिक कर देना है। ये यहाँ पर राइट पर क्लिक करेंगे तो गैलरी में सेव हो जाता है। अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है और दूसरा एप्लीकेशन ये, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है, वापस उसी एप्लीकेशन में जाने के लिए मेनू बटन पर डबल क्लिक। अगले फीचर की बात करने के लिए अब मान लो आप कोई भी एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं और थोड़ी देर के लिए आप इसको क्लोज करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पर मेनू बटन पर क्लिक करने के बाद उस एप्लीकेशन में आप क्या कर रहे थे सब कुछ दिख रहा है यहाँ पर। तो आप क्या करेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर दिखता होगा आपको हाइड कंटेंट, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिसेंट टास्क में भी ये एप्लीकेशन में जो अंदर जो चल रहा है वो हाइड हो जाएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पर हम setting का भी यहाँ पर हाइड करेंगे, इस तरह से आप हाइड कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको सेटिंग्स में आना है और इस पर्सनलाइज setting में आपको आना है। यहाँ पर है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है और डिस्प्ले ऑप्शंस पर आप क्लिक करके इसको ऑल डे कर लेना है और सेव बटन पर क्लिक कर देना है। और चलिए जैसे हम लॉक करते हैं फोन को तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में कुछ इस तरह से शो हो जाता है, ये देख लीजिए। आते हैं दोस्तों बैक, उसके बाद यहाँ पर है थीम्स, इस थीम्स में आपको आना है। आपने कोई भी थीम्स को डाउनलोड किया है तो यहाँ पर आपको दिखेंगे, यहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है क्विक सेटिंग्स, आपको इस क्विक setting में आना है। अब यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल में जो आइकन्स हैं ये भी ये राउंड है, इसके आ, आप इसको अलग अलग शेप में सेट कर सकते हैं। इस शेप में चाहिए तो इस शेप में ये देख लीजिए, इसका स्टाइल चेंज कर लीजिए। बैक आने के बाद यहाँ पर है आइकन्स, यहाँ पर जो आपके एप्लीकेशंस हैं उनके स्टाइल को भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इस स्टाइल में आना चाहिए या इस स्टाइल में आना है। इसके बाद कस्टम पर आप क्लिक करके एग्री एंड कंटिन्यू करके आएंगे तो यहाँ पर भी आपको कुछ स्टाइल्स मिलते हैं। यहाँ पर जो आपको स्टाइल अच्छा लगता है उस स्टाइल को आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आते हैं बैक, आपको यहाँ पर मिलता है वॉलपेपर्स।
यहाँ से आप एग्री एंड कंटिन्यू करके आएंगे, अलाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टैटिक वॉलपेपर्स मिलते हैं, बहुत ही अच्छे। यहाँ पर आपको जो वॉलपेपर अच्छा लगता है उसको आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ये देख लीजिए। उसके बाद आप बैक आएंगे तो यहाँ पर एल्बम पर आप क्लिक करके यहाँ से गैलरी में आ सकते हैं। यहाँ पर अपना गैलरी का फोटो सेट करके रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। आते हैं दोस्तों बैक और इसी पर्सनल setting में आपको आना है। यहाँ पर दिखता होगा आपको कलर्स, ये क्या है, हम नोटिफिकेशन पैनल में आकर कोई भी फीचर को ऑन करते हैं तो यहाँ पर ग्रीन कलर दिख रहा है ना, जो भी ऑन है वो ग्रीन कलर दिख रहा है। इसका कलर आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, ये देख लीजिए। और अभी ये इस कलर में आ चुका है। और कस्टम पर क्लिक करके अपने हिसाब से आपको जो कलर अच्छा लगता है उसको भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, ये देख लीजिए कुछ इस तरह से। वॉलपेपर कलर पिकिंग पर आप क्लिक करके ओके पर क्लिक करेंगे तो जिस कलर में आपका वॉलपेपर है उस कलर में ये सेट हो जाता है। आते हैं बैक, आपको इसी setting में मिलता है यहाँ पर फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज। इस setting में आपको आना है। अगर आपकी आंख कमजोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है, तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। ये देख लीजिए कितने बड़े हो चुके हैं। अभी बाय डिफॉल्ट तो ये इतने डिफॉल्ट इतने छोटे होते हैं, मैं यहाँ पर पहले से बड़े कर चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर ठीक नीचे है डिस्प्ले साइज, यहाँ से आप जो पूरा स्क्रीन है ना इसको बड़ा कर सकते हैं। जो डिस्प्ले है ना, फॉन्ट इतना ही नहीं, ये डिस्प्ले के साथ में बड़ा हो जाता है अंदर का जो स्क्रीन है। उसके बाद बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है इसी setting में फिंगरप्रिंट एनिमेशन, मतलब आप फिंगरप्रिंट सेट करके रखे हैं तो अनलॉक करते वक्त में यहाँ पर एक इफेक्ट आता है, वो इफेक्ट आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इस इफेक्ट को सेलेक्ट कर लिया हूँ, अभी देख लीजिए वही इफेक्ट आता है अनलॉक करते वक्त में। जो इफेक्ट आपको अच्छा लगे यूज़ कर लीजिए। बैक आते हैं, ये कमाल का फीचर है। ब्रीदिंग लाइट भी आपको यहाँ पर इसमें मिलता है, डुअल है दोस्तों यहाँ पर ब्रीदिंग लाइट। यहाँ पर कितने बजे से लेकर कितने बजे तक ये ब्रीदिंग लाइट लगना चाहिए वो आप यहाँ पर टाइम सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ऑलवेज ऑन will charging, मतलब आप इसको ऑन करेंगे तो आप जब भी चार्जिंग लगाते हैं अपने फ़ोन को तो पीछे कैमरा के बॉर्डर में इस तरह से वो ब्रीदिंग लाइट लगता है, ब्लू कलर में काफ़ी अच्छा दिखता है। उसके बाद quickly blink for incoming calls, मतलब कॉल आने के बाद भी वो ब्रीदिंग लाइट लगना चाहिए तो इसको ऑन कर सकते हैं। स्लोली ब्लिंक फॉर नोटिफिकेशन, मतलब नोटिफिकेशन आने के बाद भी वो लाइट लगना चाहिए तो इसको ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पर कौन से ऐप से नोटिफिकेशंस आने के बाद लाइट लगना चाहिए वो आप यहाँ पर वो एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं, आपने यहाँ पर कर लीजिए। उसके बाद उनसे नोटिफिकेशन आता तो वो लाइट लगता है। तो यहाँ पर अभी मैं चार्जिंग को कनेक्ट करता हूँ दोस्तों, देखेंगे चार्जिंग कनेक्ट करने के बाद में वो लाइट्स कैसे लगते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर ब्रीदिंग लाइट आपको लगते हुए दिख रहे होंगे। यहाँ पर अभी सेटअप में लाइट बहुत ज़्यादा है दोस्तों, यहाँ पर एलईडी लाइट, इसलिए यहाँ पर एक डाउन दिख रहा है। आप अंधेरे में ना देखें ना, बहुत ही खूबसूरत दिखता है दोस्तों ये। चार्जिंग लगाने के बाद दिखता है, कॉल आने के बाद में, नोटिफिकेशंस आने के बाद में दिखता है, काफ़ी अच्छा दिखता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है सेटिंग्स में और आना है अभी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में आना है। यहाँ पर लाइट मोड है, आपको कर लेना है डार्क मोड, तो पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। मैं थोड़ी देर के लिए इसको ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। इसके अलावा नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्क्रीन कलर मोड, आपको जो स्क्रीन है ना उसका कलर भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। स्क्रीन कलर टेम्परेचर को भी वार्मर और डिफॉल्ट और कूलर अपने हिसाब से आपको जो अच्छा लगे यूज कर लीजिए। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है आई कंफर्ट, इस setting में आप आकर इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है। इसकी कैपेसिटी को आप थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं।
आप ब्राउजिंग कर रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं तो इसको ऑन करना आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता स्क्रीन का। बैक आते हैं और आपको उसी डिस्प्ले setting में आने के बाद नीचे मिलता है यहाँ पर स्क्रीन टाइम आउट। यहाँ से आप मैक्सिमम 30 मिनट्स तक कर सकते हैं। आपने एक मिनट कर लिया तो अपने फ़ोन को यूज़ करना बंद कर दिया, लेकिन स्क्रीन ऑन है तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए इस डायलर को ओपन करके यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको आना है सेटिंग्स में और यहाँ पर कॉलर आईडी एंड स्पैम आपको इस setting में आना है। वेरीफाइड कॉल्स को भी ऑन कर लेना है और इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना, आपको जो भी कॉल आते हैं वो वेरीफाई होकर आएंगे, आपको स्पैम कॉल वगैरह आते हैं तो आपको पता चलेगा। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है ब्लॉकेड नंबर्स। इस setting में आकर अननोन को ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फोन में सेव नहीं है उस नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। ये लेडीज के लिए यूजफुल फीचर हो सकता है। इसके अलावा ऐड ए नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर जो भी नंबर आप डायल करके ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। ब्लैक लिस्ट से निकालने के लिए इस तरह से इसको ब्लैक लिस्ट से निकाल भी सकते हैं। आते हैं बैक, आपको यहाँ पर मिलता है कॉलिंग अकाउंट्स। आपको इस कॉलिंग अकाउंट setting में आना है, आंसर एंड कॉल्स में आना है और यहाँ पर इस setting को ऑन करके डिले ऑटो आंसर पर आप क्लिक करके टेन सेकंड्स कर सकते हैं। अब मान लो ब्लूटूथ कनेक्ट है, आपको कॉल आता है तो 10 सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर press power button to end calls, इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आप कॉल पर बात कर रहे हैं, आपको कॉल काटना है तो पावर बटन पर एक बार क्लिक कर देना, कॉल कट हो जाता है। उसके बाद इस setting को ऑन कर लेना दोस्तों। अब मान लो आप किसी को कॉल करते हैं और आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो जैसे कॉल कट हो जाता है, इन दोनों केस में आपका स्मार्टफोन वो वाइब्रेट हो जाता है। बैक आते हैं एक स्टेप, आपको यहाँ पर मिलता है एडवांस्ड सेटिंग्स, आपको इस setting में आना है। फ्लैश ऑन कॉल को ऑन करना। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो पीछे फ्लैश लाइट है वो ब्रीदिंग लाइट नहीं, ब्रीदिंग लाइट भी लगेगा, साथ में वो जो फ्लैश लाइट है वो फ्लैश लाइट भी लगेगा कॉल आने के बाद में। एक स्टेप बैक आते हैं और एक स्टेप बैक आते हैं। आपको यहाँ पर मिलता है नीचे आने के बाद में एकदम लास्ट में कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, आपको इस setting में आना है। अनाउंस कॉलर आईडी पर आप क्लिक करके इसको ऑलवेज कर लेना है। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो नंबर है ना, वो जो आपको कॉल आ रहा है वो किस नाम से सेट है वो नाम बोलेगा दोस्तों स्पीकर में। आप कहीं भी फोन को रखे हैं तो नाम सुनकर पता कर सकते हैं इस बंदे का कॉल आ रहा है बोलकर। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है सेटिंग्स में और आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार इस setting में आपको आना है और यहाँ पर है ऐप आइकन बैजेस, इस setting में आपको आना है। बैजेस पर आप क्लिक करके यहाँ पर इसको do not show कर सकते हैं। आप यहाँ पर do not show करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर आपको कुछ भी नहीं बताएगा। आप यहाँ पर डॉट करेंगे तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा, वो डॉट को देखकर आप पहचान सकते हैं इस ऐप से नोटिफिकेशन आया है बोलकर। उसके बाद यहाँ पर आप करेंगे नंबर तो क्वांटिटी बताएगा आपको उस ऐप से कितने नोटिफिकेशन आए हैं। आप यहाँ पर नंबर ही कर लेना ज़्यादा अच्छा है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है लॉक स्क्रीन, आपको इस लॉक स्क्रीन setting में आना है। यहाँ पर है swipe down on lock screen to view notification drawer, ये ऑफ कर लेना दोस्तों। आपको आपने ऑफ कर लिया। अब मान लो आप लॉक करके रखते हैं फोन को तो आपको नोटिफिकेशन पैनल नीचे लेकर आना है तो नहीं आएगा, ये देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको ऑन करूंगा तो लॉक स्क्रीन से भी नोटिफिकेशन पैनल आएगा, यहाँ पर ये देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पर ठीक नीचे लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशंस, इस setting में आपको आना है, do not show आपको कर लेना है। यहाँ पर आप do not show करेंगे तो आप लॉक स्क्रीन पर हैं तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन पर नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बता देता है। आप यहाँ पर इसको करेंगे दोस्तों, यहाँ शो करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर आपको बताएंगे। इसको भी आप यहाँ पर do not show करना, आप do not show करेंगे तो ही बेहतर है, आ, नहीं तो आप यहाँ पर शो ऐप ओनली कर सकते हैं। शो ऐप ओनली करेंगे तो कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आया है वो तो बताएगा, लेकिन मैसेज नहीं बताएगा लॉक स्क्रीन पर। मैसेज देखने के लिए आपको अनलॉक करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर है wake screen when a notification is received, आप इस setting को ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखते हैं फोन को तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से स्क्रीन ऑन हो जाता है। आप जो अच्छा लगे यूज़ करना, नहीं तो ऑफ करके यूज़ करना चाहते हैं ऑफ करके यूज़ कर सकते हैं। एक स्टेप बैक आएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है स्टेटस बार, आपको इस स्टेटस बार में आना है। यहाँ पर नोटिफिकेशन आइकन्स, इस setting में आकर do not show करेंगे आप तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशंस आते हैं उनके आइकन्स वगैरह आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं बताएंगे। आप यहाँ पर शो नंबर करेंगे तो अब मान लो आपको पांच एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर ऊपर पांच बोलकर लिखा होगा। उसके बाद यहाँ पर शो आइकन करेंगे तो आपको जो जो ऐप से नोटिफिकेशंस आते हैं उनके आइकन्स यहाँ पर आपको ऊपर बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर उसके ठीक नीचे बैटरी स्टाइल पर आप क्लिक करके जो आपका बैटरी का जो बॉक्स है ना यहाँ पर, उसका स्टाइल भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद बैटरी परसेंटेज को भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। उसके बाद यहाँ पर है रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है, कितने एमबीपीएस, कितने केबीपीएस है, यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर सारे फीचर्स ये ऑन है, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आपने ब्लूटूथ ऑन किया, ऑन है ब्लूटूथ, और यहाँ पर उसका आइकन भी दिख रहा है ब्लूटूथ का। यहाँ पर मैं इसको ऑफ करूंगा तो ब्लूटूथ ऑन रहेगा, काम करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन यहाँ से ऑफ करने के बाद यहाँ पर स्टेटस बार में आइकन नहीं दिखेगा। यहाँ पर स्टेटस बार में किस फीचर का आइकन नहीं दिखना चाहिए, यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इस नोटिफिकेशन पैनल में आना है। आप इस फोन में वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज कर सकते हैं ताकि आप अपने वाईफाई का इंटरनेट अपने हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। इसके बाद आपको इसी नोटिफिकेशन पैनल में मिलता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। आप यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहिए, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐप वगैरह लेने की जरूरत नहीं, सारे सेटिंग्स वगैरह कर लेना, करके यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद इसी नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है इस तरह से स्लाइड करने के बाद में do not disturb. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इस do not disturb को यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको पेंसिल पर क्लिक करना है। पेंसिल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे और भी बहुत सारे बटन्स हैं।
आपको ड्रैग करके लेना है। म्यूट नोटिफिकेशन है, इसको भी लेंगे ऊपर। इसके बाद यहाँ पर है और कुछ खास फीचर मुझे जो अच्छे लगते हैं वही मैं ले रहा हूँ। फोकस मोड को ले लेता हूँ ऊपर, किड स्पेस को लेता हूँ ऊपर, और उसके बाद में यहाँ पर इतने मुझे खास लगते हैं। यहाँ पर है दोस्तों म्यूट नोटिफिकेशन, इसको ऑन करेंगे तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे। यहाँ पर आप थोड़ी देर के लिए सारे एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं। इसको ऑफ करेंगे तो उसके बाद नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर है फोकस मोड, यहाँ से आप आकर कोई भी एक एप्लीकेशन का हो या दो चार एप्लीकेशंस का हो, यहाँ पर शो ऑल ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। कोई भी एक एप्लीकेशन या दो एप्लीकेशन या चार एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशंस को आप थोड़ी देर के लिए ब्लॉक कर सकते हैं। और उस एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे तो ओपन भी नहीं होगा, ये अच्छा फीचर है उससे भी। तो चलिए एग्जाम्पल मैं लेता हूँ यहाँ पर, चलिए जीमेल को लेता हूँ। जीमेल को मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पर मैं टर्न ऑन now करूँगा अभी। तो अभी जीमेल एप्लीकेशन ओपन करूंगा तो ओपन भी नहीं होगा और यहाँ पर हमको नोटिफिकेशंस भी नहीं आएंगे जीमेल के। अभी मैं यहाँ पर इसको फोकस मोड को ऑफ करता हूँ। ऑफ करने के बाद यहाँ पर हमको नोटिफिकेशंस भी आएंगे जीमेल के और एप्लीकेशन ओपन करूंगा तो ओपन भी होगा। अभी हमने यहाँ पर जीमेल एक ही एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद से हम जब भी एक बार इसको फोकस मोड को एक बार ऑन करेंगे तो डायरेक्ट ऑन हो जाता है ये। आपको और भी एप्लीकेशन सेलेक्ट करने के लिए लॉन्ग प्रेस करना है इसके ऊपर और शो ऑल ऐप्स पर आप क्लिक करके और दूसरे एप्लीकेशन और भी आप यहाँ पर ऐड करके रखना चाहिए, ऐड करके रख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको इसी नोटिफिकेशन पैनल में आना है और हमने लिया था यहाँ पर किड स्पेस, ये कमाल का फीचर है दोस्तों। एग्री एंड कंटिन्यू करके आना है, एंडर पर क्लिक करके यहाँ पर अब मान लो आप बच्चों के हाथ में फ़ोन देते हैं तो बच्चे कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करें, वो बाय डिफॉल्ट एक एप्लीकेशन आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल तो चलिए यहाँ पर मैं यूट्यूब को सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट पर क्लिक कर देना है और ख़त्म, आप ये किड स्पेस में आ जाएंगे। बच्चों के हाथ में फ़ोन देने के बाद कभी कभी क्या होता है, सेटिंग्स में जाकर setting बिगाड़ देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, किसी को कॉल करते हैं, कुछ भी कर देते हैं। तो आप बच्चों के हाथ में फ़ोन देते वक्त में इस किड स्पेस को ऑन करके देंगे तो जो एप्लीकेशंस आपने यहाँ पर सेट करके रखा है उन्हीं एप्लीकेशंस को यूज़ कर सकेंगे, दूसरा कुछ भी आपके स्मार्टफोन को यूज़ नहीं कर सकते। Back button, home button, menu button पर क्लिक करने के बाद भी कुछ भी नहीं होगा। इसको निकालने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक करके एग्जिट पर क्लिक करेंगे तो आपको फिंगरप्रिंट से निकालना होगा, फिंगरप्रिंट अनलॉक करना होगा, तभी आप अपने रियल स्पेस में आ सकते हैं। एक बार ये सेटिंग्स कर लेना, उसके बाद से आप जब भी किड स्पेस यूज़ करना चाहते हैं तो एक बार ऑन करना, तो डायरेक्ट इस स्पेस में आप आएंगे और एग्जिट करेंगे तो डायरेक्ट इस तरह से आप कर सकते हैं। एक ही बार आपको सेटिंग्स कर लेना है। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है आपको सेटिंग्स में और आना है इस तरह से नीचे आपको यहाँ पर मिलता है प्राइवेसी, आपको इस प्राइवेसी setting में आना है। यहाँ पर हाइड ऐप्स पर क्लिक करके यहाँ से आप एप्लीकेशंस को हाइड कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं अमेजोन को हाइड कर लेता हूँ। यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप क्या रखना चाहते हैं वो यहाँ पर रख लेना दोस्तों। यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पर पैटर्न रखता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हाई वगैरह कुछ भी डाल देंगे तो चलेगा। उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करके यहाँ पर आपको कोड डायल करना है, hash zero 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 hash dial करके राइट पर क्लिक कर देना है, डन पर क्लिक कर देना है। वो अभी अमेजोन हाइड हो चुका है। अभी वो अमेजोन यूज़ करने के लिए यहाँ पर आना है डायल पैड में, आकर यहाँ पर आपको वही कोड डायल करना है, hash zero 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 hash dial कर देना है। जो एप्लीकेशन को आपने हाइड किया है यहाँ पर आपको दिखेंगे। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग्स में और आते हैं इसी तरह नीचे आकर इसी प्राइवेसी setting में आपको यहाँ पर मिलता है ऐप लॉक। यहाँ से आप ऐप लॉक सेट करके रख सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन को। तो चलिए यहाँ पर ऐप लॉक को ऑन कर लेना। यहाँ पर मैं चलिए क्रोम को सेट कर लेता हूँ यूज़ पर क्लिक करके। यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी ये तो यूज़ हो चुका है। setting के आइकन पर क्लिक करके आपको क्या करना है, इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर एग्जिटिंग द ऐप पर इसको सेट कर लेना है। आपने इसको सेट कर लिया तो अब यहाँ पर मैं ओपन करूँगा क्रोम तो ये लॉक पूछ रहा है। बार बार ओपन करूँगा तो बार बार लॉक पूछता है। एग्जिटिंग ऐप हमने कर लिया ना, उसलिए बार बार पूछता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं setting में और setting में नीचे आकर इसी प्राइवेसी setting में आएंगे। आने के बाद यहाँ पर है प्राइवेट सेव। यहाँ पर अपना डेटा, इंपॉर्टेंट डेटा जो होता है ना वो छुपा कर रख सकते हैं। ऑडियो, वीडियोस, डॉक्यूमेंट्स, फाइल वगैरह छुपा कर रख सकते हैं। यहाँ पर आप जो भी छुपा कर रखेंगे वो फाइल मैनेजर में, गैलरी में शो नहीं होंगे। अगले फीचर की बात करने के लिए क्या करते हैं, सेटिंग्स में आते हैं और आते हैं इस तरह से नीचे और आपको यहाँ पर मिलता है बैटरी। इस बैटरी setting में आपको आना है, एडवांस्ड सेटिंग्स में आपको आना है, ऑप्टिमाइज नाइट चार्जिंग, इसको ऑन कर लेना है। आप इसको ऑन करेंगे तो 80% से ज़्यादा आपका फ़ोन चार्जिंग नहीं होगा दोस्तों। आप इसको, आप बैटरी आपकी सेफ रखना चाहते हैं, ज़्यादा दिनों तक आप सेफ अच्छी रखना चाहते हैं बैटरी को, तो इसको ऑन कर लेना। मैं तो इसको ऑफ कर लेता हूँ क्योंकि मुझे चार्जिंग टेस्ट भी करना है 100% तक। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में और नीचे अगर आपको इस ऐप setting में आना है, आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है ऐप क्लोनर। फेसबुक को डोल करना है तो यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। वो क्रिएटिंग ऐप क्लोन हो रहा है तो उसके बाद में वो डुअल हो जाते हैं। यहाँ पर ये देख सकते हैं दो फेसबुक हो चुके हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है आपको सेटिंग्स में और आना है इस तरह से नीचे और नीचे आना है आपको यहाँ पर मिलता है स्पेशल फीचर्स और यहाँ पर एक क्विक लॉन्च, ये कमाल का फीचर है दोस्तों। आपको सबसे पहले फिंगरप्रिंट लॉक सेट कर लेना है। आपने सेट कर लिया तो यहाँ पर क्विक लॉन्च को ऑन करना है। एडिट पर क्लिक करके यहाँ पर इन एप्लीकेशंस को निकाल कर है ना, आप ऐप्स पर क्लिक करके अपने मनपसंद के एप्लीकेशंस, पांच एप्लीकेशंस आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपने पांच एप्लीकेशंस को ऐड करके रखा, राइट पर क्लिक कर देना है। राइट पर क्लिक करने के बाद अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, तो जो पांच एप्लीकेशंस आपने वहाँ पर सेट करके रखा है उनमें से कोई भी एक एप्लीकेशन को आपको यूज़ करना है तो फिंगरप्रिंट से आपको फोन को अनलॉक करना है, लेकिन उंगली हटाना नहीं है। आप उंगली नहीं हटाएंगे वो एप्लीकेशन निकल कर आएंगे। कौन से ऐप को यूज़ करना है उसके ऊपर ड्रैग करके छोड़ना है उंगली, वो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग्स में आते हैं और नीचे अगर इसी स्पेशल फीचर setting में आते हैं और नीचे यहाँ पर स्मार्ट साइड बार इस setting में आएंगे, यहाँ से इसको ऑन करेंगे, एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर एक साइड बार निकल कर आता है। इस तरह से स्लाइड करने के बाद यहाँ पर यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, स्क्रीन ट्रांसलेट भी कर सकते हैं। और नीचे अगर आप यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके इन सारे एप्लीकेशंस को निकाल कर ऐप्स पर क्लिक करके अपने मनपसंद के एप्लीकेशन भी आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। आप कुछ भी यूज़ कर रहे हैं तो इस तरह से तुरंत स्लाइड करके वो एप्लीकेशन को ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए और आते हैं एक स्टेप बैक और आपको आना है नीचे। यहाँ पर आपको स्पेशल फीचर्स में आने के बाद नीचे मिलता है यहाँ पर जेस्टर्स एंड मोशंस, आपको इस setting में आना है, अलो पर क्लिक करना है, एक और बार अलो कर लेना है। यहाँ पर स्क्रीन ऑफ जेस्टर्स आपको इस setting में आना है, इसको ऑन कर लेना है। यहाँ पर double tap to वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फ़ोन को, तो आप डबल टैप करेंगे स्क्रीन पर तो ये स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर draw O to open camera, draw V flash है, ये दोनों सेटिंग्स को ऑन कर लेना। आपने ऑन कर लिया। अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं फ़ोन को, तो आपको फ्लैश ऑन करना है तो we dial करना, ऑफ स्क्रीन से ही फ्लैश ओपन हो जाती है। उसके बाद वो आप जेस्टर करेंगे, वो ड्रैग करेंगे आप, तो ये कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग्स में और आते हैं इस तरह से नीचे, और नीचे आना है आपको यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स में आना है और यहाँ पर दोस्तों सिस्टम नेविगेशन और ये back button, home button, menu button को आप हेड करना चाहते हैं तो जेस्टर्स पर इसको सेट करना है, कैंसिल करना, बटन हेड हो जाएंगे। और स्विच टू प्रीवियस ऐप, इसको भी ऑन कर लेना। अब मान लो आप बैक आना चाहते हैं तो इस साइड से बैक आ सकते हैं, इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा। रिसेंट टास्क रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ से नीचे से लॉन्ग टैप करके रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। और स्विच टू प्रीवियस ऐप का मतलब क्या है, अब मान लो आप इस एप्लीकेशन में हैं, जो आपने पिछली बार एप्लीकेशन को यूज किया था इससे पहले उस एप्लीकेशन में आप स्विच होना चाहते हैं तो यहाँ पर बैक बटन से आपको लॉन्ग प्रेस करना है तो आप उस एप्लीकेशन में स्विच हो सकते हैं। और वापस से बैक बटन पर यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो इस एप्लीकेशन में, तो और लॉन्ग प्रेस करेंगे इस तरह से बैक बटन से तो इस एप्लीकेशन में। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको सेटिंग्स में आना है, आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर आपको इसी सिस्टम सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर जेस्टर्स एंड मोशंस आपको इस setting में आना है। यहाँ पर रेस टू वेक को आप ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके कहीं भी फोन को रखे हैं तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर lift to air to answer calls, इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जैसे कान के पास लेकर जाते हैं फोन को तो ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर flip to mute incoming calls, इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जैसे आप फ्लिप करते हैं फोन को, रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा, लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। एक कमाल का फीचर एक और है यहाँ पर एयर जेस्टर्स, इसको ऑन कर लेना है। यहाँ पर आंसर और म्यूट कॉल्स, यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको कॉल आता है तो दूर से ही आपको फोन को टच करना नहीं है, दूर से ही आप इस तरह से करेंगे तो ये कॉल रिसीव हो जाता है। ऐसे यूज़ कर सकते हैं। और स्क्रॉल अप डाउन आप इस setting में आकर यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आप सपोर्टेड ऐप्स यहाँ पर ये देख सकते हैं, यूट्यूब है और फेसबुक है। आप फेसबुक और यूट्यूब में हैं तो आप स्क्रॉल करना चाहते हैं, अभी फिलहाल तो इसमें इंटरनेट नहीं है, आप स्क्रॉल करना चाहते हैं तो दूर से ही आपको इस तरह से करना है, आपको टच नहीं करना है दोस्तों फ़ोन को, दूर से आप इस तरह से करेंगे तो ये स्क्रॉल होते जाएंगे वीडियोस। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर आपको एक माउस लेना है इस तरह से, और ये कनेक्टर माउस के साथ आता है आपको पता है, और एक इस तरह से एक ओटीजी लेना है। इस कनेक्टर को ओटीजी से लगा लेना है और इसको अभी चार्जिंग की जगह लगा लेना है, हमने लगा दिया। उसके बाद आपको आना है सेटिंग्स में, यहाँ पर सर्च बार में आपको सर्च करना है ओटीजी, आपको सर्च करना है यहाँ पर ओटीजी। उसके बाद यहाँ पर ओटीजी कनेक्शन में आना है, आने के बाद यहाँ से इसको ओटीजी कनेक्शन को ऑन करना है। अभी आपको माउस का राइट या लेफ्ट क्लिक कर देना है। क्लिक मैंने कर दिया तो ये माउस कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आप माउस से आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन को। ये देख लीजिए, पूरे मैं माउस से कंट्रोल कर रहा हूँ अपने स्मार्टफोन को। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से आप कंट्रोल करना चाहें माउस से तो कर लीजिए, काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों यहाँ पर माउस से अपने स्मार्टफोन को यूज़ करते हुए। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो पंच होल में लाइटिंग है, आपको जो दिख रहा है ग्रीन कलर में, ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। इसको सेट करने के लिए आपको ओपन करना है क्रोम को। ओपन करके आपको यहाँ पर टाइप करना है रिंग रिंग एपीके, ये रहा रिंग, एक और बार रिंग और ए पी के टाइप करके आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। फिलहाल इसमें इंटरनेट नहीं है, मैंने दूसरे फ़ोन से इसको शेयर कर लिया है। आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो सारे परमिशंस देना है, सारे परमिशंस देंगे तो आएंगे आप इस स्टेप में, ये ऑफ रहता है। सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। आप इसको ऑन करेंगे तो एक कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को। ये हो गया, कैमरा के पास लेकर गया आपने। उसके बाद यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर, और ये पहले से बाय डिफॉल्ट तो कुछ इस तरह से सेगमेंट कलर होता है। अब मान लो आपको ये पिंक कलर सेट करना है तो पिंक कलर का जो कोड है ना, इस तरह से आपको कॉपी कर लेना। तो चलिए यहाँ पर मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करके नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ कोड को। यहाँ पर आपको पेस्ट पेस्ट करना है, पेस्ट कर दिया मैंने। तो चलिए उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो ये स्टाइल आ चुका है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, वापस से सिंगल को सेट करना है, इसके ऊपर क्लिक करके प्री सेट पर क्लिक करके पिंक कलर को यहाँ से सेट करना है। इस तरह से ये सेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको सेटिंग्स में आना है और आना है इस तरह से नीचे, एकदम नीचे आना है, सिस्टम सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर असिस्टिव बेल ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। ऑन करके आपको टैप मेनू पर क्लिक कर देना है और एक इस तरह से एक आइकन निकल कर आता है। इसके ऊपर आप क्लिक करके बैक बटन यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर स्क्रीनशॉट बटन है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा यहाँ पर मेनू बटन है और यहाँ से लॉक कर सकते हैं अपने फ़ोन को और यहाँ से होम बटन है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है स्लाइड करके मोर में। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है आइकन पुल डाउन जेस्टर, इस setting में आना है, इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आप एक हाथ से फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं, वो एप्लीकेशन आपको ओपन करना है, उंगली वहाँ पर नहीं जाएंगे ना, तो आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है। इस तरह से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो एप्लीकेशन छोटे हो जाएंगे। कौन से ऐप को यूज़ करना है उसके ऊपर छोड़ना है उंगली, वो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करना है, इस तरह से स्लाइड करके यहाँ पर और आना है मोर में। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है डबल टैप टू लेफ्ट, इसको ऑन कर लेना है। और अब मान लो आप लॉक करके रखना चाहते हैं फोन को, तो जहां पर भी आपको खाली जगह दिखेगा डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से इस तरह से पिंच करेंगे, इस तरह से स्लाइड करने के बाद आएंगे मोर में और यहाँ पर swipe down on home screen, इस setting में आकर आपको नोटिफिकेशन टावर कर लेना है। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आएगा, ये देख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करेंगे और आएंगे इस तरह से स्लाइड करके मोर में और नीचे आएंगे, यहाँ पर शो ऐप सजेशन, इस setting को ऑन करेंगे तो जो एप्लीकेशंस आप ज्यादा यूज करते हैं यहाँ पर आपको ऊपर सजेस्ट करेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग्स में आते हैं और आना है इस तरह से नीचे आपको, और यहाँ पर है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार, आपको इस setting में आना है। आपको यहाँ पर मोर सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर display data usage in notification drawer off है तो इसको ऑन कर लेना है। आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितना डेटा यूज किया है, कितने एमबी यूज किया है, कितने जीबी यूज किया है, यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। दोस्तों अगर आप इसी स्मार्टफोन के कैमरा के सेटिंग्स वाला वीडियो देखना चाहते हैं या zero to hundred percent charging test वाला वीडियो देखना चाहते हैं, या आप देखना चाहते हैं फनी कॉमेडी के साथ अनबॉक्सिंग वीडियो, या आप देखना चाहते हैं top ten plus tips and tricks interesting hidden features वाला वीडियो, जो tips and tricks आपको मैंने उस वीडियो में बताए हैं, इस वीडियो में मैंने वो फीचर्स आपको नहीं बताए। आप जाकर देख लेना उस वीडियो को भी इसी तरह के फीचर्स देखने के लिए। सारे वीडियोस की लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में।